Hello Friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका super fast study and experiment पर। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं kiln support roller centre distance calculation. यानी किसी भी किलन के आप सपोर्ट रोलर का सेंटर डिस्टेंस कैलकुलेट कर सकते हैं, निकाल सकते हैं। किलन के साथ साथ आप कूलर का भी सपोर्ट रोलर का सेंटर डिस्टेंस निकाल सकते हैं। इस वीडियो में आपको कंप्लीट कैलकुलेशन बताऊंगा और वो भी एग्जाम्पल के साथ। हम इस वीडियो में 350 Tpd kiln के सपोर्ट रोलर्स और टायर का डायमेंशंस लेकर के उसका सेंटर डिस्टेंस कैलकुलेट करेंगे। फ्रेंड्स, ऐसे ही और भी बहुत सारे वीडियो चैनल पर अपलोडेड हैं। अगर आप नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बने रहिएगा वीडियो में अंत तक। तो सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि हमें क्या-क्या डेटा की ज़रूरत पड़ेगी। तो हमारे पास रिक्वायर्ड डेटा जो है वो हमें चाहिए टायर का आउटर डायमीटर। आपको टायर का आउटर डायमीटर पता होना चाहिए वो कितना है, और दूसरा सपोर्ट रोलर का डायमीटर। सिर्फ ये दो डेटा आपको मालूम होने चाहिए। उसके बाद आप किसी भी किलन, कूलर, चाहे वो कितना भी कैपेसिटी का हो, 350 Tpd या 500 या 600, आप उसके सपोर्ट रोलर का सेंटर डिस्टेंस कैलकुलेट कर सकते हैं, किलन का भी कूलर का भी। तो चलिए प्रोसेस बताता हूँ। तो फ्रेंड्स, ये डायग्राम आपको समझाने के लिए बनाया गया है। देखिए, जो ऊपर बड़ा वाला सर्कल है वो क्या है, वो टायर है, टायर का आउटर डायमीटर है। और जो नीचे के दो सर्कल आपको दिख रहे हैं जिसका सेंटर बी और सी है, वो सपोर्ट रोलर्स हैं। तो क्योंकि टायर जो है वो सपोर्ट रोलर पर रेस्ट रहता है, इनके बीच जो डिग्री एक ट्रायंगल बनता है। अगर हम सेंटर टू सेंटर अगर लाइन खींच दें, टायर का सेंटर है ए, सपोर्ट रोलर्स का सेंटर बी और सी है। इससे अगर हम एक ट्रायंगल खींच दें सेंटर टू सेंटर इसमें, तो हमें जो ट्रायंगल मिलेगा वो इक्विलेटरल ट्रायंगल होगा। इक्विलेटरल ट्रायंगल यानी समान भुजाओं वाला त्रिभुज। इस त्रिभुज के तीनों भुजा यानी तीनों साइड जो है वो इक्वल होगा। A B is equal to B C is equal to C A, तीनों का लेंथ बिल्कुल सेम होगा। और इक्विलेटरल ट्रायंगल में जो डिग्री बनता है, एंगल बनता है, तीनों साइड में वो भी इक्वल होता है। 60 डिग्री, 60 डिग्री, 60 डिग्री। एक ट्रायंगल में 180 डिग्री होता है, तो यहाँ पर 60 डिग्री बनेगा तीनों साइड में, है ना। तो अब जो इक्विलेटरल ट्रायंगल है, अगर हम यहाँ पर से देखिए एक पॉइंट यहाँ मान लेते हैं पी, ए बी के बीच में पॉइंट है पी, जहाँ पे कॉन्टैक्ट पॉइंट है, है ना, टायर और सपोर्ट रोलर का कॉन्टैक्ट पॉइंट है वो। अब आप ध्यान से देखिए, ए और पी, ए और पी क्या हुआ, टायर का रेडियस हो गया, और P और B क्या हो गया, P और B हो गया सपोर्ट रोलर का रेडियस हो गया। तो A P plus P B अगर मैं करता हूं तो एक साइड निकल गया मेरा, है ना। अगर एक साइड मैंने इस ट्रायंगल का निकाल लिया, इक्विलेटरल ट्रायंगल का, तो एक साइड के समान तीनों साइड है इसका, तो A B is equal to B C is equal to C A, यानी कि बी सी जो मेरे को निकालना है क्या है, वो सेंटर डिस्टेंस है, वो भी निकल जाएगा, क्योंकि तीनों साइड जो है इक्विलेटरल ट्रायंगल का वो समान होता है, बराबर होता है। तो हम एग्जांपल ले लेते हैं 350 Tpd kiln का। 350 Tpd kiln का टायर का डायमीटर होता है, आउटर डायमीटर 5160 mm, पाँच मी five thousand one hundred sixty M M होता है टायर का डायमीटर। तो उसका रेडियस हो गया 2580 mm, ठीक है फ्रेंड्स। और जो सपोर्ट रोलर होता है 350 Tpd kiln का, उसका डायमीटर होता है 1600 mm, यानी कि 1600 mm। तो हमें यहाँ पर रेडियस चाहिए, तो उसका रेडियस कितना हो गया, उसको 2 से डिवाइड कर देंगे तो आ गया 800 mm। तो अब हमारे पास टायर का रेडियस है और सपोर्ट रोलर का रेडियस है, ए पी और पी बी। अब इन दोनों को ऐड कर देते हैं, 2580 प्लस 800, तो ये आ गया 3380, यानी कि ए बी जो मेरा टोटल डिस्टेंस है A B, A P plus P B, वो हो गया है 3380 mm। तो जब ये वाला साइड ए बी जो है वो बी सी और सी ए के बराबर है, है ना, तो, तो इसका मतलब क्या हुआ, बी सी जो सेंटर डिस्टेंस है वो हो गया 3380 mm।
अगर बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में बोले तो दोनों के रेडियस को आपको जोड़ देना है, टायर के रेडियस और सपोर्ट रोलर का रेडियस, दोनों को ऐड करने के बाद जितना आएगा दोनों को जोड़ देने से वही आपका सेंटर डिस्टेंस होगा दोनों सपोर्ट रोलर का। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी हेल्पफुल लगी होगी। अगर 1% भी ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। ऐसे ही और भी बहुत सारे वीडियोस चैनल पर अपलोडेड हैं, आप चाहें तो चैनल पर जा कर के चेक कर सकते हैं। तो फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।